गुल मर्निंग एश्टुडेंट क्लाश 2 साइन्स लेशन 3 पार्ट 2 सम फूड हेल्प तू मेक श्ट्रोग आवर बॉन्स एंड मसल्ड कुछ भोजन जो हैं हमारे हर्डियों और मानस्पेंसियों क्या करते हैं? मजबूत करते हैं प्रॉटीन कंटेंःंग फूड ऑवर बड़ी टू कृू हैं और जिस वोज़न में प्रॉटीन होता हैं वो हंदे बड़ी बड़ी को क्या करते हैं ग्रॉव करते हैं याणि क्यिक बढ़ाते हैं और यह हमें इस टाइप के भोजन हमें प्रोटीन वाला भोजन हमें बीमारियों से क्या करता है लड़ने से बचाता है यानि कि बीमारियों से वो लड़ता है फाइट करता है एक्जामपल में इससे दूद हो गया डाल हो गया अंडा हो गया मचली हो गया यह सारे जितने भी है इंसाम में प्रोटीन होता है इह हमें बीमारियों से बचाता है some food protect our body from disease and keep us healthy कुछ भोजन जो है हमारे बड़ी को बीमारियों से बचाते हैं और स्वस्त रखते हैं fruit and vegetable rich in vitamin and minerals जो fruit और फल और जो सबजी होते हैं उसे vitamin और minerals होते हैं are very important food for us यह हमारे भोजन में बहुत महत्तुपूर होते हैं for example vegetable like carrot, radish, cucumber, cabbage, green vegetable etc जामपल में जैसे सबजी में गाजर हो गया मुली हो गया खीरा हो गया पत्ता गोबी हो गया हरा सबजी है and fruits और फल like grapes, cherry, apple, grapes, papaya, orange, pomegranate इस सब में क्या होते हैं विटामिन और minerals होते हैं अब यह balanced diet it is very important for us to eat the right kinds of food यह जो balanced diet होते हैं वह हमारे लिए बहुत जरूरी है कि किसमें important होते हैं हमारे लिए कि किसमें सही फोजन का जो kinds होता है प्रकार होता है सही मात्रा में होता है और body need all types of nutrients like protein, vitamins and minerals in right quantity हमारे body को हमारे सरीर को बिभीन प्रकार किसने भी nutrients होते हैं प्रोटीन, vitamins, minerals तो right quantity में चाहिए हमारे body को when we contain all kinds of nutrients in correct amount it is called balanced diet यानि कि हम लोग जितने भी nutrients all kind of nutrients right amount में, correct amount में जब लेंगे तो क्या होगा उसको हम लोग balanced diet कोते हैं balanced diet should also include plenty of water everyday और balanced diet के साथ हम लोग को पानी भी प्रतिदीन देना चाहिए यह प्लोकब part 2 का वीडियो है और rude eating manners यानि खाने की अच्छी आदत हमें क्या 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 करके अच्छी आदत से खाना चाहिए यह आपको मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगी